हेलो एंड नमस्कार एवरीवन। आज हम इस video में बात करेंगे सोरासिस के बारे में कि आपको सर्दी का समय आ रहा है और सोरासिस बढ़ता है, सोरासिस एग्रावेट मारता है, तो आपको ऐसी कौन सी चीज़ें खाने की अवॉइड करनी है या ऐसी कौन सी चीज़ें अपनानी है जिससे आपका सोरासिस ना बढ़े, और सोरासिस में आप कैसा खाना खाएं, ऐसे कौन से फूड आइटम्स खाएं जिनसे आप सोरासिस को बढ़ने से रोकें। मैं Dr Megha Chaturvedi आज आपसे डिस्कस करूंगी सोरासिस में उन खानों के पदार्थ के बारे में जो आपको अवॉइड करने ही करने हैं उसको बढ़ने से रोकने के लिए। और साथ ही मैं अपने एक पेशेंट की फ़ोटो शेयर करूंगी जिन्होंने अप्रॉक्सीमेटली चार से पाँच महीना इलाज लिया है और वो अभी सोरासिस फ्री हैं। सोरासिस उनका ठीक हो चुका है, चार से पाँच महीने में वो सोरासिस पे विजयी पा चुके हैं इसी डाइट को फॉलो करके और हमारे जो भी हम चीज़ें फॉलो करने के लिए बोलते हैं मेडिसिन के साथ उन्हें मान के।
हेलो, मैं पिछले डेढ़ साल से सोरायसिस की समस्या से पीड़ित था। मैंने कई एलोपैथी मेडिसिन ली, लेकिन उससे मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। बाद में मैंने यूट्यूब पर Dr Megha Chaturvedi मैडम के वीडियोस देखे, तो मैंने dr health क्लिनिक में कांटेक्ट किया। वहाँ पर Dr Megha Chaturvedi मैडम ने मुझे अच्छे से गाइड किया, मुझे मेडिसिन दी, जो परहेज़ बताए थे, इंस्ट्रक्शन बताए थे, जो डाइट प्लान बताया था, मैंने अच्छे से फॉलो किया और चार महीने के बाद आज मैं सोरायसिस की समस्या से पूरी तरह से ठीक हूँ। अगर आप सोरायसिस की समस्या से पीड़ित हैं तो कृपया घबराएं नहीं, टेंशन बिल्कुल ना लें और dr health क्लिनिक में कांटेक्ट करें।
सो, सबसे पहली चीज़ आपको जो अवॉइड करनी है अपने खाने में या रूटीन में वो है अल्कोहल। अगर आप बहुत अल्कोहल कंज्यूम करते हैं तो आपको अल्कोहल छोड़ना पड़ेगा अगर आप सोरासिस से ठीक होना चाहते हैं, क्योंकि अल्कोहल लिवर पे बर्डन डालता है मेटाबोलाइज करने के लिए और सोरासिस पेशेंट का लिवर अक्सर ख़राब होता है या तो स्टीरॉइड से या सोरासिस की वजह से। तो आपको अल्कोहल अवॉइड करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ताकि लिवर पे बर्डन ना आए और आपका मेटाबॉलिज्म ठीक चलता रहे, कॉन्स्टिपेशन, कोलाइटिस जैसी चीज़ें ना बने, लिवर के एंजाइम्स ना बढ़े। दूसरी चीज़ जो आपको अवॉइड करने की ज़रूरत है वो है नॉन वेज। नॉन वेज में आप रेड मीट, चिकन, मटन और अंडा आप कभी-कभी ले सकते हैं एक वाइट, बट रेगुलर बेसिस पे आप नहीं लेंगे। आप फिश भी नहीं लेंगे। थोड़े दिन इन चीज़ों को अवॉइड करते हुए चलेंगे तो सोरासिस में रिकवरी जल्दी मिलती है। तीसरी चीज़ जो अवॉइड करने की ज़रूरत है वो है स्पाइसेस। बहुत ज़्यादा मिर्ची, बहुत ज़्यादा जो मसालों का यूज़ होता है घर में, गरम मसाला या मिर्ची पाउडर या ग्रीन चिलीज़, ये सब चीज़ें अवॉइड करने की ज़रूरत है। साथ में नमक को स्विच करने की ज़रूरत है, या तो आप बिल्कुल नमक छोड़ दीजिए या नॉर्मल सॉल्ट अगर आप खाते हैं तो उसको सेंधा नमक से आप स्विच कर सकते हैं, वो भी बहुत कम मात्रा में। चौथी चीज़ जो आपको अवॉइड करने की ज़रूरत है वो है बाहर का खाना। केंड फूड जो होते हैं, प्रोसेस फूड जो होते हैं, स्ट्रीट फूड जो होते हैं, बाहर का जंक फूड जो होता है, ये चीज़ें आपको अवॉइड करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और पांचवी और आखिरी चीज़, आपको दही और पनीर अवॉइड करने की ज़रूरत है। दूध आप ले सकते हैं दिन में एक बार, लेकिन आप दही और पनीर नहीं लेंगे। एक तो वो खट्टे भी होते हैं जिससे सोरासिस बढ़ता है और साथ में आपका दही और पनीर मेटाबॉलिज्म बॉडी में एसिमिलेट करने का स्लो कर देता है, जिसकी वजह से अगेन आपको कॉन्स्टिपेशन और ट्रबल्स होती हैं पेट में और सोरासिस आपका बढ़ जाता है। तो ये पांच चीज़ें जो हैं आपको बिल्कुल फॉलो करनी चाहिए अपने सोरासिस को बढ़ने ना देने के लिए और सोरासिस से ठीक होने के लिए और उसकी रिकवरी तेज़ करने के लिए। और आई होप आपको ये पेशेंट की फ़ोटोज़ और वीडियोज़ देख के मोटिवेशन मिलता है कि आपकी बीमारी ठीक की जा सकती है, लड़ी जा सकती है। पेशेंट को लगता है हम बाहर नहीं जा सकते, हम सोसाइटी में बैठ नहीं सकते, हम चार लोगों में बैठ के बात नहीं कर सकते, ऐसा कुछ नहीं है। आप एकदम नॉर्मल हैं, आप लोगों के साथ बाहर जाइए, अपना कॉन्फिडेंस बढ़ाइए, अपनी खूबसूरती बढ़ाइए और अपने सोरासिस को ठीक करिए। और अगर आपको सोरासिस जैसी कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी समस्या है, तो आप नीचे दिए गए नंबर पर ज़रूर फ़ोटोज़ भेजिए, मेरे डॉक्टर से शेयर करें, उनसे कंसल्टेशन लें और अपने सोरासिस पे विजय पाइए। So thank you and take care.